हेलो दोस्तों, आइए हम जमानिया के बारे में आपको एक रोचक जानकारी देते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि जमानिया को सेकंड पंजाब के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पंजाबियों की संख्या बहुतायत में है। जमानिया जो है Uttar Pradesh के गाजीपुर ज़िले की एक तहसील व टाउन नगर है। हिंदू पौराणिक मान्यताओं के अनुसार महर्षि जमदग्नि जो भगवान परशुराम के पिता थे, उन्हीं के नाम पर जमानिया का नाम पड़ा, जो आपको मालूम होना चाहिए। जमानिया में उनका एक गंगा किनारे एक आश्रम भी है। जमानिया शहर का कुल क्षेत्रफल लगभग तेईस सौ तेरह एकड़ में फैला हुआ है। जनसंख्या जमानिया के लगभग पचास हज़ार है। यहाँ की भाषा में हिंदी, उर्दू, भोजपुरी के साथ पंजाबी भी बोली जाती है। मुग़ल शासक अकबर के शासन काल के दौरान अफगान अली कुली खान अलियास खान जमान को गाजीपुर की सत्ता सौंपी गई। उन्होंने ही अपने नाम पर जमानिया की स्थापना की। अली कुली खान जमान ने नगसर फैमिली के स्थानीय हिंदू शासक जो खिजीरपुर से थे, उनसे पाँच हज़ार बीघा ज़मीन खरीदी और जमानिया के नज़दीक नसरतपुर व मुराद अली गांव की स्थापना की। 1760 में गाजीपुर बनारस के राजा बलवंत सिंह के पुत्र मनसा राम को गाजीपुर का राजा बनाया गया। इसके बाद वारेन हेस्टिंग्स जो अंग्रेज आक्रमणकर्ता था, गाजीपुर को अपने ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। लॉर्ड कॉर्नवालिस, जिसे भूमि सुधार के लिए जाना जाता है, यहाँ आया और उसने जमनिया क्षेत्र में अनेक भूमि सुधार कार्य किए। उसकी मृत्यु बुखार के कारण 5 अक्टूबर 1805 में हो गई। उनकी स्मृति में गाजीपुर में एक प्रसिद्ध मकबरा बना है, जिसे लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा भी कहा जाता है। यह गाजीपुर में है। यहाँ हजारों सैलानी हर वर्ष घूमने के लिए आते हैं। जमानिया ने स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को जन्म दिया, जिसमें अठारह सौ सत्तावन संग्राम सेनानी के हीरो रहे mangal pandey का भी नाम आता है। उनका जन्म भी इस जमानिया क्षेत्र में ही हुआ था। नीला साहब जो यहाँ के स्थानीय किसान नेता थे, अंग्रेज़ों के से उन्होंने उनके अनाज और नील के गोदामों में आग लगा दी थी, जिससे अंग्रेज़ों में रोष फैल गया था। ब्रिटिशों को बाहर भगाने में यहाँ बहुत काम इन लोगों ने किया, लेकिन अंग्रेज़ों को रणनीति उनके आगे काम नहीं आई। अब हमारी जानकारी ये कैसी लगी, हमारी जानकारी को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। इतना महत्वपूर्ण जानकारी हमें नहीं लगता कि और किसी ने दी होगी। धन्यवाद।